सुप्रभातम बच्चो आए शुभाशितानी के इन श्लोकों का भावार्थ हम जानें तो सुरू करते हैं पहले श्लोक्षे गुणा गुणगेशु गुणा भवन्ती ते निर्गुणम प्राप्यभवन्ती दोशाः सुस्वादुतोयाह प्रभवन्ती नद्यह समुद्र माशाध्य भवन्त्य पेयाह अर्थात सभी गुण जब तक गुणवान व्यक्ति में होते हैं गुण होते हैं गुणा गुणे केशु गुणा भवन्ती ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ती दोशा है पर वही गुणहीन व्यक्ति को पाकर दोश बन जाते हैं वही गुण जब गुण हीन बेक्ति के पास चले जाते हैं तो वह दोश बन जाते हैं तो स्वादुतो यह प्रभवन्ति नत्य हो जिस प्रकार नदिया स्वादिश्ट जल से युगत होकर ही परवतुं से निकलती हैं समुद्र मासाध्य भवन्त्य पेया लेकिन जब वह समु शाहित्य संगीत कलावी ही नहां साक्षात पशु पुच्छ विशान ही नहां त्रिनन खादन नपी जीव मानह तद भाग धेयं परमं पशु नाम अरथार शाहित्य संगीत और कला कौसल से हीन व्यक्ति वास्तो में उच तता सीन से रहित पशु की तरह है जो त्रिनन न खातती जो घास तो नहीं खाता पर पशु की तरह जी रहा है तद भाग देयं परमं पशु नाम इसे तो हम उन पशु का सोबाग ही कहेंगे कि वह ऐसा वह मनुश्य घास न खाकर केवल श्वादिष्ट भोजन खाता है नहीं तो पशु के लिए घास भी नहीं बचती तीसे श्लो की तरह बढ़ते हैं चुगल खो नश्ट क्रियस्य कुलम जिसके कर्म नश्ट हो चुके हैं ऐसे व्यक्ति का कुल धन को अधिक महत देने वाली व्यक्ति का धर्म बूरी लत वाले का विद्याफल विद्या का फल उसका ज्यान कंजूस का शुक्र और ऐसा राजा जिसके मंत्री आले शिशे पूर्ण है उसका राज्य नश्ट हो जाता है आगे बढ़ते हैं अगले श्रोग की तरब पीत्वारसं तुकटुकं मधुरं समानं माधुर्यमेवजन येन मधुमक्षिकाशव संतस्त थेवसं सज्जन दुर्जनानं सुरुत्वावचभ मधुर्शुक्त रतं रशं स्रिजन्ति अर्थात जिस प्रकार मधुमक्षि हो मधुमक्षि कडवे अथवा मधुर्यरस को समान रूपशे पीकर मीठा रश ही उत्पन्न करती है ठीक उशी प्रकार संतस्त थेव ठीक उशी प्रकार संत लोग जो होते हैं वह सत्य जना और दूष्ट लोगों के वचनों को एक समान रूप में सुनकर क्या करते हैं मधुलशुक्त र्सं स्रिजन्ति केवल मधुल शूक्त रूपई अन्याल भचन रूपई रस का ही निर्मान करते है जो हो मधुल्ध के लिए लाबदाईशिक्ध होता है शलोक नमबर बाज विहाय पौरुषम योही दैव मेवाव लंबते प्रासाद सिंह वत्तस्य मूर्धनी तिश्ठन्तिवाय साह अर्थाथ पौरुष अपने बल को छोड़कर जो भागी के ही भरो से बैठे रहता है उसके इस्तिती ठीक उष्महल के बाहर बनी सिंह की सेड की मूर्ती के समान हो जाती है जिसके सेड पर केवल कव्वे ही बैठे रहते हैं अर्थाथ वह बैठी पिर किसी भी काम का नहीं रहता जो केवल भागी के भरोशे रहता है शलोक नमबर छे पुष्प पत्र फल छाया मूल वलकलदार हुई धन्या महीर रहाये शाम विम्खम यानति नार्थि नहो अर्थाथ ऐसे ये पेड धन्य है महीर रहाया यानि पेड ऐसे पेड धन्य है जिनके पास आने वाले याचक मागने वाले कभी भी खाली हाथ नहीं लौड़ते क्योंकि ये उन्हें पत्ते फूल फल छाया जड अपनी छाल तथा लकड़ी आदी के रूप में कुछ न कुछ अवश्य देते हैं इसलिए यहाँ पेड ये क्या है धन्य है अंतिम श्रोक के तरफ बढ़ते हैं अर्थात कोई भी समस्या आनीशे पहले हमारे पास उसका समाधान यानि उसका हल होना चाहिए नहीं तो यह वैसी ही स्थिती हो जाएगी कि घर में आग लग चुकी है और हम कुआ खोद रहे हैं इस परकार तो सारा घर जलकर नश्ट हो जाएगा आने वाली विपत्ती को समस्ते वे उसका हल हमें पहले ढूंड लेना चाहिए ठीक है धन्यवार कर दो